cuet 2024 का एग्जाम आने वाला है। रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट हो रही है ma'am? Registration is going to start any time. हो सकता है जब आपके पास ये वीडियो पहुंच रही हो तब आपका रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका हो, हो सकता है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो 1 या 2 दिन बाद आए। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स डिस्कस करने वाली हूँ। क्यों है आपके लिए CUET के रजिस्ट्रेशन की डेट जाननी इंपॉर्टेंट और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होते हैं, what are the eligibility criteria. So please make sure that आप एंड तक जरूर रुके हुए हैं। यार जो भी पेपर एनटीए कंडक्ट करता है उसका अगर हम एडमिट कार्ड बात करें, उसका हम रजिस्ट्रेशन बात करें, उसका हम रिजल्ट बात करें, वो इतना ईजिली तो नहीं आ जाता है, थोड़े तो पापड़ बेलने पड़ते हैं। यानी कि एनटीए ना हमेशा एक इम्तिहान लेता है, तो इस बार भी थोड़ा इम्तिहान ही चल रहा है, इम्तिहान का पीरियड ही चल रहा है। हम CUET exam की बात करें तो 2023 में बेटा ये एग्जाम पूरा एक लंबा चौड़ा महीना चला था, है ना। ऐसा नहीं कि एक स्पेसिफिक दिन जैसे आपका नीट का एग्जाम होता है, एक दिन पेपर है, इस दिन डेट है, इस दिन आपका जाके पेपर हो जाएगा, नहीं, पूरा महीना बेटा पेपर चला था। इस बार थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हुआ है कि आपका जो पेपर है वो 15 मई से लेकर 31 मई के बीच में आपके CUET के एग्जाम के जो पेपर है वो डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट्स में हेल्ड होंगे। रजिस्ट्रेशन डेट की अगर मैं बात करूं तो this is the official source. आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें अगर आप एक CUET के एस्पिरेंट हैं तो आपके लिए ये चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है for your board preparation as well as your CUET preparation. So first of all subscribe to the channel and press the bell icon, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आने वाली हूँ for your CUET preparation as well as for your board preparation. तो यहाँ पे बेटा अगर हम ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें cuet.samarth.ac.in, तो इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आप देख सकते हैं अभी भी 2023 लिखा हुआ है। बट अगर हम इसको थोड़ा सा स्क्रॉल अप करते हैं तो जितनी भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, अगर हम 2023 की बात करें तो जितनी भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं उससे हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो 2024 में आपका रजिस्ट्रेशन है that is going to start from 9th of February, या फिर अगर हम बात करें 12 फरवरी तक मैक्सिमम आपके जो रजिस्ट्रेशंस हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे। So these are my dates, mark my dates यार। 9 फरवरी से लेकर 12 फरवरी के बीच में आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट ईयर बात करें 9 फरवरी को बेटा आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए थे। एंड एंडिंग डेट क्या है मैम, क्योंकि हमारे तो मैम उस टाइम पर फिर बोर्ड एग्जाम्स आने वाले होंगे। अब एनटीए यूजुअली हमेशा ऐसे करता है, एक ऐसा एटमॉस्फेयर डेवलप कर देता है जिसमें बच्चे को पैनिक हो जाता है as board exams are around. उसी दौरान बेटा आपके जो रजिस्ट्रेशंस हैं वो ओपन कर देगा, तो आपको वहां पर डर लगेगा भाई कि हमारा रजिस्ट्रेशन फिल नहीं हो रहा है, इतनी इतनी क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। तो फॉर that मैं आपके लिए पहले ही डिटेल में सब चीज़ें आपको बता रही हूँ बेटा कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो 9 फरवरी से लेकर 12 या 13 फरवरी के बीच में स्टार्ट हो जाएगा। एंडिंग डेट जो रहेगी वो मोस्ट प्रोबेबली मार्च की सेकेंड वीक या फिर एक्सटेंड करके उसको मार्च के लास्ट वीक तक ले जाते हैं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, बच्चे हर बार रिक्वेस्ट करते हैं कि इसको एक्सटेंड कर दिया जाए। What will be the procedure, कैसे फॉलो करना है, कैसे स्टेप्स फॉलो करने हैं, किस तरीके से फॉर्म भरना, उसका डिटेल वीडियो आपको इसी चैनल पर मिलेगा। So don't forget to subscribe to the channel. And यहाँ पे मैं आपके साथ एक और चीज डिस्कस कर लेती हूँ बेटा, the important things which you need to take care of, जो आपके फॉर्म के लिए इंपॉर्टेंट है। आपके लिए एक स्कैन फोटोग्राफ तैयार रखो अपनी, है ना, जो एप्लीकेशन फॉर्म में जरूरत पड़ेगी। साइज 10 KB से लेके 200 KB तक के बीच में होना चाहिए, JPG format या JPEG format का होना चाहिए, with 80% face without mask, mask के बिना। Then आपका स्कैन सिग्नेचर बेटा 4 KB to 30 KB। Then scan copy of category certificate if you are belonging to a particular category, SC, ST, OBC, तो उसका कैटेगरी सर्टिफिकेट आपके पास स्कैन होना चाहिए। Scan copy of PWBD certificate if you are applicable for this. So application form जैसे ही आएगा बेटा ऑफिशियल वेबसाइट पर ही रिलीज किया जाएगा। आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें, इस चैनल को फॉलो करते रहें। देखो डॉक्यूमेंट्स रेडी रखोगे, एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दोगे, बट उसकी जो तैयारी है वो भी तो ज़रूरी है ना यार। अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हो, आप CUET paper को बहुत हल्के में ले लेते हो। स्पेशली मैं साइंस स्टूडेंट्स की बात करूँ तो उनको ऐसा लगता है कि हम तो नीट की प्रिपरेशन करें, JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा CUET क्या है, ऐसा ही निकल जाएगा मैम चुटकियों में, है ना, इतना मुश्किल वाली बात तो नहीं है मैम। है यार। अब अगर मैं एक चैप्टर की बात उठा लेती हूँ, फिजिक्स में कम्युनिकेशन सिस्टम बेटा, that is not part of your NEET, that is not part of your board exams, but it is part of your CUET। CUET में कुछ भी सिलेबस रिड्यूस नहीं हुआ है, नीट में तो कितना भर भर के सिलेबस रिड्यूस हो गया है यार। सो अप्रोच is different, तरीका डिफरेंट है। सारे जितने भी स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े हैं संकल्प 1.0 2.0 वालों के लिए, उनके लिए तो मैंडेटरी है बेटा, आपको संकल्प प्रो बैच में आना ही है। उसमें मैम आपको CUET की प्रिपरेशन करवाने वाली है। साथ ही साथ मेरी टीम पूरी मिलके बेटा, यहाँ पे अगर हम बात करें, आप सिंपली डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं लिंक्स को, बट सिंपली आप अड्डा 24/7 भी टाइप करेंगे, है ना, तो वहाँ पे ऑल कोर्सेज में जाके बेटा आप K12 section में जाएंगे। अब आप सोचेंगे मैम हम तो अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, CUET तो अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस एग्जाम है, हम K12 में क्यों जाएं? तो बेटा हमने एक बैच यहाँ पे लॉन्च किया है जो आपकी बोर्ड्स प्लस CUET की प्रिपरेशन करवा रहा है। तो उसमें अभी का जो टाइम है, you will be focusing on your board preparation. फिर जैसे ही आपका बोर्ड प्रिपरेशन खत्म होगा, we will be continuing your CUET classes. So that is a compact course which you need to go for and buy it. जैसे ही आप K12 section में जाएंगे बेटा, यहाँ पे आप व्यू ऑल करेंगे और आपको इसका लिंक नीचे भी मिल जाएगा, ठीक है, इस वीडियो के नीचे भी आप देख सकते हैं। So Sankalp pro science complete batch बेटा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, बाय now पे क्लिक करेंगे, इसमें कोड लगाएंगे Y549। Y549 लगाते ही बेटा ये जो कोर्स है वो आपको 4066 रुपीज का पड़ेगा। अब इस प्राइस में इस प्राइस में you will be getting all the lectures of for your board preparation, सारे सब्जेक्ट्स, प्लस बेटा CUET की कंप्लीट टीम आपके सामने है जिसमें आपका इंग्लिश और जीटी भी इंक्लूड होगा। हम बहुत हल्के में लेते हैं यार इन सब्जेक्ट्स को और हम बहुत हल्के में लेते हैं इस एग्जाम को। दोनों ही चीज़ें नहीं करनी है क्योंकि ये एग्जाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। So come and enroll in this batch यार, ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे इसमें एनरोल हो चुके हैं। Classes will be starting after your board preparation, but उस टाइम पर जो प्राइजेज हैं बेटा इस कोर्स की वो हाइक हो जाएंगी। I don't want कि कोई भी बच्चा इसको इंक्रीज्ड प्राइस पर बाय करे। So this is the right time, go for this, enroll करके रख लो। इसमें बेटा सैम्पल पेपर का एक्सेस, ई बुक्स है ना, सब कुछ अवेलेबल है, everything is available. Mock test भी इसमें इंक्लूडेड है। एग्जाम अगर कोई देने जा रहे हो ना उसमें मॉक टेस्ट सबसे इंपॉर्टेंट रहता है, तो मॉक टेस्ट भी इंक्लूडेड है बेटा, go for it and enroll in it. Date याद रखिएगा, 9 से 13 फरवरी के बीच बीच में आपके जो रजिस्ट्रेशन हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे। अगर मैं बोल रही हूँ एक्सेप्शनली थिंग होने वाली है, है ना, कि आपका शायद रजिस्ट्रेशन आज ही स्टार्ट हो जाए, that will be an exception. Otherwise जो ऑफिशियल से पता चल रही हैं डेट्स वो यही है बेटा कि 9 से लेकर 13 फरवरी के बीच बीच में आपका registration start हो सकता है। So stay tuned with us on this channel. And अगर आप एक ऐसे एस्पिरेंट हैं जो इस बार बोर्ड की भी तैयारी कर रहा है, सो आपके लिए यहाँ पर महा marathon of complete physics already लगा दिया गया है। 10 फरवरी को मैं आपको 12 बजे मिलने वाली हूँ पूरी की पूरी फिजिक्स फर्स्ट चैप्टर से 14 चैप्टर तक करवाने के लिए। तो इस सेशन को भी आज ही जाकर है ना जाके लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस इवेंट का रिमाइंडर सेट कर लेना, ठीक है। So see you also in the classes, till then take care and bye bye.